डियर स्टूडेंट्स, इससे पहले एक वीडियो में शेयर कर चुका हूँ आपके साथ, जिस टॉपिक का नाम है ईसाई धर्म के अंतर्गत वाद विवाद। उसका पार्ट वन मैंने अपलोड किया था, जिसमें कि हमने बात की थी कि किस तरह से यूरोप के उत, उत्तरी यूरोप के विश्वविद्यालयों के अनेक विद्वान जो है मानवतावादी विचारों की ओर आकर्षित हुए थे। और हुआ क्या था कि जो चर्च के सदस्य थे, जो धार्मिक लोग थे, उत्तरी यूरोप के विश्वविद्यालयों के अलावा भी उनका भी अट्रैक्शन, उनका भी आकर्षण जो है मानवतावादी विचारों की तरफ हुआ था, जिसके केंद्र में मनुष्य होता था, जो मनुष्य के जीवन को सुधारने पर, उसकी भावनाओं पर ज़्यादा ध्यान देता था। इस प्रकार की प्रक्रिया उत्तरी यूरोप में चल रही थी। बहुत सारी चीज़ें हमने उस वीडियो में जानी थी। अब इसका सेकंड पार्ट यहाँ पर देख लेते हैं। सेकंड पार्ट में क्या है कि ईसाई मानवतावादी, यानी कि ईसाई मानवतावादी जैसे कि इंग्लैंड के टॉमस मोर और हॉलैंड के इरेस्मस। अगर आप ध्यान दें, ईसाई मानवतावादी का मतलब ये है कि जो मानवतावादी अपने आप पे मनुष्य की स्वतंत्रता, उसके जीवन को अच्छा बनाना, स्वतंत्र चिंतन करना, प्रश्न पूछना, ऐसी बातों में यकीन रखते हैं, वो मानवतावादी हैं। अब इंग्लैंड के टॉमस मोर प्रसिद्ध लेखक हैं और हॉलैंड यानी नीदरलैंड के इरेस्मस, उनका यह मानना था कि चर्च क्या है, वो एक लालची और साधारण लोगों से बात बात पर लूट खसोट करने वाली संस्था है। चर्च क्या है, लालची है और साधारण लोगों से बात बात पर लूट खसोट करता है। यह हॉलैंड के इरेस्मस और टॉमस मोर जो इंग्लैंड के थे, उन्होंने कहना शुरू कर दिया उत्तरी यूरोप के अंदर। ठीक है, अब ये क्यों कहा गया, क्योंकि आपको मालूम होना चाहिए कि जब आप फ्यूडलिज्म पढ़ रहे थे, सामंतवाद पढ़ रहे थे, उस समय भी चर्च एक प्रभावशाली शक्ति था। उस समय भी जो थे एक तरफ तो फ्यूडल्स जो लोग लॉर्ड्स होते थे, उनके पास बहुत प्रॉपर्टी होती थी, उनके पास मेनर्स होती थी, तो चर्च के पास भी प्रॉपर्टी होती थी और एक टैक्स भी लिया करता था, टाइथ नाम का चर्च। तो चर्च उसके अलावा यहाँ पर एक और काम करता था कि इस प्रकार के लेटर्स हो गए या एक प्रकार के यहाँ पर एक बुक में आपको नाम मिलेगा इंडल्जेंसेस, ऐसे लेटर्स भेजता था, डॉक्यूमेंट्स भेजता था, जिससे कि कोई भी यूरोप का ईसाई व्यक्ति है जो है अपने पाप की क्षमा मांग सकता था, या उसको ऐसा कहा जाता था कि स्वर्ग में उसकी सीट सिक्योर हो जाएगी, he will get the place in the heaven after his death, and फिर और अपने परिवार के लिए भी वह अपना सीट सिक्योर कर सकता था, रहने की जगह जो होगी स्वर्ग में। मतलब ऐसा कॉन्सेप्ट दिया गया था चर्च के द्वारा कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा पैसा दें, माफ़ी मांगे अपने पापों की, और वो बाद में किसी प्रकार से जब वो मरेंगे तो स्वर्ग में उनको स्थान मिलेगा। तो चर्च बहुत प्रकार से लोगों को लूटा करता था, कर्मकांडों में फंसा करके, किसी प्रकार से मृत्यु के बाद का जीवन को लेकर के, इस तरह से टैक्स भी लिया करता था चर्च। तो चर्च में धन संपत्ति इकट्ठा हो रही थी और चर्च के अंदर भ्रष्टाचार भी था। दूसरी बात, पादरियों का लोगों से धन ठगने का सबसे सरल तरीका था पाप स्वीकारोक्ति नामक दस्तावेज, यानी इसको बोला गया इंडल्जेंसेस, इंडल्जेंसेस लिखा गया है। पाप यानी पाप का स्वीकार करो, ये दस्तावेज था कि पाप अगर कोई व्यक्ति ईसाई धर्म का स्वीकार कर लेता है कि उसने ये पाप किए हैं, उसने इतने मर्डर किए हैं या इतनी हत्याएं की हैं, इतने उसने अपराध किए हैं, और वो क्षमा मांग लेता है और पाप स्वीकारोक्ति पत्र पर हस्ताक्षर कर देता है कि मैंने पाप किया है, दस्तावेज था ये, तो उसके सारे पाप जो है चर्च माफ करवा देगा और बाद में उसका स्थान भी बाद में स्वर्ग में सुरक्षित हो सकता है। तो ईसाइयों को जो था बाद में हुआ क्या, ये चीज़ें कौन थी, ये चर्च का भ्रष्टाचार था। अब जब हुआ क्या कि हम पहले बता चुके हैं कि गुटनबर्ग ने जर्मनी के प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार कर दिया था, तो अब ईसाइयों को धीरे धीरे करके जब प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार हो गया तो बाइबिल जो थी, जो ईसाइयों की पवित्र पुस्तक है, उसका जो स्थानीय भाषा में अनुवाद मिलने लग गया। अब पहले बाइबिल जो छपती थी किसी अन्य भाषा में, लैटिन हो गई, और अब जो छपने लग गई वो मान लीजिए जर्मन में छप रही है, इंग्लिश में छप रही है। तो बाइबल जब स्थानीय भाषा में छपेगी और छपने लग गई तो लोगों को चूँकि उस भाषा को पढ़ना आता था, इंग्लिश को, लैटिन वगैरह को, तो अब इस प्रकार से वो जब पढ़ने लग गए बाइबल को, तो वहाँ उस बाइबल को पढ़ने के बाद उन्हें पता चला कि जो उनका ईसाई धर्म है वास्तविक रूप से ऐसी वहाँ तो ऐसी परंपराएँ तो है ही नहीं। पाप स्वीकारोक्ति पत्र नाम का तो दस्तावेज होता ही नहीं है बाइबल में, या फिर कर्मकांड तो इतने हैं ही नहीं बाइबल के अनुसार, या फिर इस प्रकार से स्वर्ग में लोगों को स्थान सुरक्षित किया जाएगा, ऐसा कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था बाइबल के अंतर्गत। जब उन्होंने अनुवाद पढ़े बाइबल के, इसको इस तरह से आप समझ सकते हैं कि मान लीजिए हमारी समझ में संस्कृत नहीं आती है, अब संस्कृत में क्या क्या लिखा है उसके लिए हम निर्भर किसी अन्य पर हैं। अब वो जिस प्रकार से इंटरप्रेट करेगा, उस प्रकार संस्कृत की उस ग्रंथ की व्याख्या करेगा, वो हम समझेंगे। लेकिन जब अब संस्कृत के जो ग्रंथ लिखे गए हैं भारत में, उनको अब चूंकि हम विभिन्न भाषाओं में पा सकते हैं, हिंदी में, भोजपुरी में, या फिर गुजराती में, राजस्थानी में, तो जब लोकल लैंग्वेज में पब्लिश होंगे तो लोग आसानी से उसको खरीद सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो वास्तविक रूप से जो ज्ञान उसमें दिया गया है उस पुस्तक के अंदर जो हमें मिलती है अनुवाद के रूप में, तो उससे हमें ज्ञान होता है कि गलती हमारे धर्म में कहाँ पर है, क्या हमको झूठ बोला जा रहा है, किस प्रकार की परंपराओं में हमको गलत परंपराओं में फंसाया गया है। इसी प्रकार से यूरोप में बाइबल के स्थानीय भाषाओं में अनुवाद छपे और लोगों को अपने धर्म का वास्तविक ज्ञान हुआ कि वास्तव में ऐसी परंपराएं तो हमारे धर्म में थी नहीं, जो चर्च हमको लूट रहा है, खसोट रहा है और हमको परेशान कर रहा है। आगे इस वीडियो में चलते हैं। यूरोप के लगभग प्रत्येक भाग में किसानों ने चर्च द्वारा लगाए गए इस प्रकार के अनेक करों का विरोध किया। अब यूरोप के प्रत्येक भाग बता रहा है, लगभग प्रत्येक भाग, यानी स्विट्जरलैंड हो गया, फ्रांस हो गया, जर्मनी हो गया, यहाँ पर जो किसान थे, किसान देखिए हमेशा परेशान रहते हैं हर देश के, क्योंकि टैक्स कौन देगा? किसान देगा मुख्य तौर पर। जब इंडस्ट्रियलाइजेशन ना हो और इंडस्ट्रियलाइजेशन कम हो तो फार्मर्स पर ही होता था कि भाई इनको टैक्स देना है वन अपॉन फोर या वन अपॉन थ्री। तो चर्च जो है टैक्स लगाता था आम जनता पर, आम जनता में किसान भी आती थी। तो ये किसान बेचारे चर्च के द्वारा लगाए गए अनेक टैक्सों का विरोध करने लग गया। और वास्तव में चर्च टैक्स ले भी क्यों? अबे राजा टैक्स लेगा तो हो सकता है वो राजा प्रजा की सुरक्षा कर रहा हो, राजा उनके लिए सड़क बना रहा हो, कुछ पुल बनवा रहा हो। अब चर्च किस बात का टैक्स लोगों से ले रहा है? तो यूरोप के प्रत्येक भाग में मानवतावादी विचारों का प्रभाव बढ़ रहा है और चर्च का विरोध किसानों के द्वारा भी किया जा रहा है। साथ ही साथ राजा जो थे, अब राजा भी राजकाज में चर्च की दखल अंदाजी से चिढ़ते थे, तो राजाओं द्वारा विरोध। अब यूरोप के अलग अलग राजा जो हैं वो चर्च जो है बार बार उनके कार्यों में हस्तक्षेप करता था और राजा को राजकाज चलाने में, ऑफिशियल मैटर्स, अपने स्टेट को गवर्न करने में या अपने प्रजा की देखरेख करने में जो भी काम का काम है, राजा को वहाँ दिक्कत आती थी। अब मान लीजिए कि एक क्षेत्र है और वहाँ पर एक राजा की शासन चलता है इस पूरे क्षेत्र में, राजा टैक्स लेता है। अब वहीं उसके अंतर्गत उस पूरे क्षेत्र से चर्च भी टैक्स ले रहा है। अब चर्च किस बात का टैक्स ले रहा है? तो राजा को हमेशा समस्या होगी क्योंकि चर्च उसका विरोध करेगा, भाई कि तुम चर्च सलाह देगा राजा को कि भाई तुम मेरे सामने झुको या तुम गलत कर रहे हो। तो राजा को हमेशा दिक्कत होती थी कि चर्च उसके कार्य में हस्तक्षेप कर रहा है। ठीक है, अब दिक्कत कहाँ पर है? मानवतावादियों ने बताया किसको, राजाओं को, शासकों को, कि जो न्यायिक और वित्तीय शक्तियों पर पादरियों का जो दावा है, यानी कि यूरोप के अंदर जो चर्च है, यानी जो क्लर्जी क्लास है, और जो क्लर्जी क्लास ये मानता है कि जुडिशियल पावर जो उसकी है, जो न्याय करने की शक्ति जो चर्च की है, जो न्याय कर रहा है, कई बार बड़े बड़े वैज्ञानिक जो थे उनको परेशान किया गया नए आविष्कारों के लिए, और वित्तीय शक्तियां जो चर्च की हैं, जैसे कर लेना, लोगों से पैसा लेना, और ये दावा कैसे कर रहे हैं पादरी कि वो टैक्स ले सकते हैं, उनका अधिकार है? वो तब कर रहे हैं जब उन्होंने ये बोला उन पादरियों ने कि उनको एक दस्तावेज मिला हुआ है, कॉन्स्टेंटाइन का अनुदान, the grant of the Constantine, grant of the Constantine, अनुदान है, डोनेशन समझ लीजिए, ग्रांट है। तो कॉन्स्टेंटाइन आपको पता होगा कि रोमन एम्पायर में कॉन्स्टेंटाइन एक प्रसिद्ध राजा हुए हैं लगभग तीसरी चौथी शताब्दी में, जिन्होंने कि रोम शहर से रोमन साम्राज्य की राजधानी को बदल करके पूर्वी दिशा में कॉन्स्टेंटिनोपोल नाम की राजधानी, जिसको हम बाजेंटाइन भी बोल सकते हैं और आज उसको इस्तांबुल कहा जाता है, तुर्की में स्थापित कर दी थी। तो कॉन्स्टेंटाइन ने ईसाई धर्म को आधिकारिक धर्म भी स्वीकार किया था, आप रोमन साम्राज्य में पढ़ चुके हैं। तो कॉन्स्टेंटाइन नाम का अनुदान नाम का एक दस्तावेज, एक डॉक्यूमेंट था, जिसमें कि मानवतावादियों ने बताया कि वास्तव में वास्तव में यह संभवतः जो उन्होंने बताया कि ऐसा लगता था कि कॉन्स्टेंटाइन ने वो अनुदान जारी किया था, और ये वो बताते थे कि दरअसल उस दस्तावेज में ऐसी कोई बात ही नहीं है, दरअसल वो दस्तावेज नकली है और उस बात में ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है कि न्यायिक शक्तियां चर्च को या पादरियों को दी जाएं कर लेने की और न्याय करने की। क्यों? क्योंकि इन्होंने बताया कि the document they were presenting was fake. वो दस्तावेज जो वो दे रहे थे पादरी लोग कि भाई कॉन्स्टेंटाइन नाम का एक दस्तावेज है और वह शक्ति देता है पादरियों को कि वह लोगों से कर वसूल करें, न्यायिक न्याय भी करें, वित्तीय शक्तियां भी दे। तो ये बता रहे थे, मानवतावादी ने बोला कि यह दरअसल दस्तावेज असली नहीं है, यह तो बल्कि बाद में तैयार किया गया, वो भी जालसाजी से। तो यहाँ पर राजा बेफिक्र हो गए दरअसल कि भैया अब तो यहाँ पर सिद्ध हो गया कि कोई भी ऐतिहासिक रूप से शक्ति नहीं मिली हुई है चर्च को कि वह लोगों से कर ले, न्याय करे, वित्तीय शक्तियों पर नियंत्रण करे, क्योंकि न्याय करना राजा का काम है और वित्तीय शक्तियों पर नियंत्रण करना भी राजा का काम है। तो कम से कम इनको एक पॉइंट तो मिल गया। उम्मीद है इसको आप समझ पाए होंगे। अब नेक्स्ट तरफ चलते हैं, 1517 की बात करते हैं। इस टॉपिक को इस तरह से देखा जाएगा, प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन यानी प्रोटेस्टेंट सुधारवाद के नाम से जाना जाता है। 1517 की बात है, 1517 में जर्मनी का रहने वाला एक युवा भिक्षु, युवा मॉन्क जिसे कहते हैं, martin luther का नाम आपने सुना होगा। दो martin luther इतिहास में हुए हैं। तो martin luther एक जो अमेरिका में जो है स्लेवरी के, जो हम रेसिकल ऐसे बोलते हैं, नस्ली भेदभाव के खिलाफ संघर्ष कर रहे थे 1950-60 के बाद, जहां तक मैं जान पा रहा हूं, हो सकता है मैंने गलत आपको बताया है, लेकिन ये जो युवा भिक्षु हैं martin luther, ये जो martin luther हैं, इन्होंने चौदह सौ तिरासी में इनका जन्म हुआ, पंद्रह सौ छियालीस में इनकी मृत्यु हुई। इन्होंने कैथोलिक चर्च के खिलाफ अभियान छेड़ा था। martin luther ने कैथोलिक चर्च के खिलाफ अभियान छोड़ा, छेड़ा था और उसके लिए उन्होंने कहा, अब कैथोलिक चर्च क्या है, जो परंपरागत ट्रेडिशनल जो चर्च है ईसाइयों का वो है कैथोलिक चर्च, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर रोम वेटिकन सिटी में है। तो इन्होंने बोला चर्च, अब कुल मिलाकर के चर्च के विरुद्ध अभियान छेड़ा। क्यों छेड़ा? उन्होंने बोला कि दलील दी कि मनुष्य को ईश्वर ने संपर्क करने के लिए पादरी की आवश्यकता नहीं, there is no need to of any clergy class whenever the humans need to connect with God. यानी मनुष्य को अगर भगवान को प्राप्त करना है तो पादरी की तो आवश्यकता ही नहीं है। और उन्होंने अपने अनुयायियों को बोला martin luther ने कि ईश्वर पे विश्वास रखो, ईश्वर में विश्वास रखो और केवल उस पर विश्वास करो और एक सम्यक जीवन, राइट लाइफ जो आप जी सकते हो अच्छे कर्म करके, वो जियो, आगे ले जाओ जीवन को और स्वर्ग में तब आपको प्रवेश मिलेगा। यानी पैसा नहीं देना है किसी प्रकार का, धन नहीं लगाना है, पाप स्वीकारोक्ति पत्र नाम की कोई बात नहीं है, चर्च के भ्रष्टाचार में मत फंसो, अच्छे कर्म करो, ईश्वर पे विश्वास रखो, अच्छा जीवन जियो और स्वर्ग में तुम्हें प्रवेश मिलेगा। ये किसके विचार है? martin luther के। तो चर्च के भ्रष्टाचार के विरुद्ध आवाज उठाने वाले व्यक्ति का नाम martin luther है, जो कि जर्मनी के एक भिक्षुक थे। और उन्होंने बोला कि भाई पादरी की आवश्यकता नहीं है कि अगर ईश्वर से संपर्क करना है। बाद में martin luther ने जो आंदोलन चलाया था, इस आंदोलन को कहा गया प्रोटेस्टेंट सुधारवाद। इसको कहा जाता है Protestant Reformation by martin luther। आप देख सकते हैं ईसाई धर्म के अंदर आज दो बहुत महत्वपूर्ण संप्रदाय, there are two famous sects और कल्ट्स इन द Christianity आज today, that is Catholic and other is Protestant. ठीक है, तो प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन का क्रेडिट किसको जाता है? martin luther को जाता है। अब इसके बाद धीरे धीरे करके जर्मनी जो देश है, जर्मनी यूरोप का देश, स्विट्जरलैंड यूरोप का छोटा सा देश, इन दोनों देशों के जो चर्च थे, जो कैथोलिक चर्च से जुड़े हुए थे पहले, उन्होंने पोप से, जो वेटिकन सिटी में बैठते थे पोप से, और कैथोलिक चर्च से अपने संबंध समाप्त कर दिए। यानी उन्होंने बोला हम कैथोलिक चर्च को नहीं मानेंगे, ईसाई तो हम हैं लेकिन कैथोलिक चर्च को अब नहीं मानते हैं, हम अलग हो गए हैं। तो स्विट्जरलैंड ने लूथर के विचारों को, स्विट्जरलैंड में क्या किया, जो लूथर के विचार थे, लूथर के विचार क्या थे कि पादरी की आवश्यकता है नहीं, ईश्वर पर विश्वास रखो, सही जीवन जियो, चर्च भ्रष्टाचार करता है। स्विट्जरलैंड के अंदर martin luther के विचारों को फैलाने का काम करने वाले थे उलरिक ज़्विंगली। उलरिक ज़्विंगली नाम के जो सुधारक थे स्विट्जरलैंड के रहने वाले, और उसके बाद एक व्यक्ति और हुए जॉन कैल्विन। तो इस जॉन कैल्विन ने martin luther के विचारों का प्रचार प्रसार स्विट्जरलैंड में करना शुरू कर दिया। अब आगे कहानी क्या हुई कि जो व्यापारियों से समर्थन, देखो व्यापारियों ने बड़े पैमाने पर समर्थन दिया प्रोटेस्टेंटवाद को, सुधारक आते जा रहे थे, लोकप्रियता बढ़ती जा रही थी प्रोटेस्टेंटवाद की, और इसकी लोकप्रियता शहरों में बहुत ज़्यादा थी। कारण ये बताया जा सकता है मेरे अनुसार, जितना मुझे जानकारी है, कि व्यापारी वर्ग को क्या चाहिए कि भाई वो अब क्यों वो टैक्स चर्च को दे, ठीक है, वो तो एक को टैक्स देगा तो व्यापारी वर्ग का फायदा है, उसको व्यापार करने में दिक्कत नहीं आएगी, धर्म का नियंत्रण कमजोर होगा व्यापारी वर्ग से। दूसरा, व्यापारी इधर उधर जाएगा राजा की आज्ञा से तो चर्च की बंदिश खत्म होगी, तो वो बढ़िया से व्यापार को उन्नति पे ले जा पाएगा। तो मुख्य रूप से यूरोप के अंदर जो व्यापारी वर्ग था उसका समर्थन मिला प्रोटेस्टेंटवाद को, और शहरों में तो बड़े पैमाने पर प्रोटेस्टेंटवाद को समर्थन मिला। लेकिन यूरोप के अंदर जो ग्रामीण इलाके थे वहाँ पे कैथोलिक चर्च का प्रभाव बना रखा, इस बनाव बना, बना रहा। कैथोलिक समझ सकते हैं आप, परंपरागत चर्च या जो रोम का वेटिकन सिटी का जो चर्च है वो कैथोलिक चर्च है, तो ग्रामीण इलाकों में चर्च का प्रभाव बना रहा। लेकिन अन्य जर्मन सुधारक, अब यहाँ पर एक बात आती है एनाबैप्टिस्ट संप्रदाय के नेता, एनाबैप्टिस्ट भी एक संप्रदाय है। तो एनाबैप्टिस्ट संप्रदाय जो कि जर्मनी का ही एक सुधारक समूह था, रिफॉर्मर सोसाइटी थी, एनाबैप्टिस्ट कल्ट, एनाबैप्टिस्ट सेक्ट, ये कहीं अधिक उग्र सुधारक थे। ये भी थे रिफॉर्मर थे, इसको बोलते हैं more radical reformer, more radical reformer. Radical मतलब परिवर्तनवादी, अब यो बोल सकते हैं, उग्र सुधारक थे, एग्रेसिव ज़्यादा थे। इन्होंने क्या कहा? इन्होंने बोला कि मोक्ष के लिए, साल्वेशन के लिए, मुक्ति के लिए तो हमें हर तरह के सामाजिक उत्पीड़न के अंत करना पड़ेगा। यानी कि इनकी थ्योरी क्या है? सिर्फ पुजारी पुजारी की आवश्यकता नहीं है कि हम मिल ईश्वर को प्राप्त करना चाहते हैं, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन उन्होंने बोला सामाजिक उत्पीड़न यानी सोशल जो जो यहाँ पर इनजस्टिस है सोसाइटी में, सोशल ऑपरेशन हो रहा है, सप्रेशन हो रहा है सोसाइटी के अंदर, वो नहीं होना चाहिए। और उन्होंने बोला मोक्ष चाहिए तो सभी प्रकार का सोशल डिस्पैरिटी है, सोशल जो लोगों एक्सप्लॉयटेशन सोसाइटी का, उसको अंत करो उसका। उन्होंने बोला, किसने? एनाबैप्टिस्ट संप्रदाय के नेताओं ने कि ईश्वर ने तो सभी इंसानों को एक जैसा बनाया है, ईश्वर ने सभी इंसानों को एक जैसा बनाया है, इसलिए उनसे कर देने की अपेक्षा नहीं की जानी चाहिए। यानी कि कर भी क्यों दें, कर भी क्यों दें, क्योंकि कर क्यों, सब समान है तो कर क्यों दें। और उन्हें अपना पादरी चुनने का भी अधिकार होना चाहिए, ये कहना था एनाबैप्टिस्ट लोगों का। तो ये बहुत ज़्यादा बड़ी बात कह रहे हैं क्योंकि यह उग्र सुधारवादी, ज़्यादा उग्र सुधारक है, मोर रेडिकल है। और अब धीरे धीरे करके जब एनाबैप्टिस्ट संप्रदाय जर्मनी में चल रहा था तो सामंतवाद द्वारा जो पीड़ित किसान थे वो भी अट्रैक्ट हो गए इनकी तरफ, क्योंकि सामंतवाद में क्या होता है, सामंत टैक्स लेता है, फ्यूडल टैक्स लेता है। अब किसानों को अच्छा लगा भाई कि सब समान है तो हम भी टैक्स क्यों दें। इस तरह से एनाबैप्टिस्ट ने मोस्टली जो है फ्यूडलिज्म से जो परेशान उत्पीड़ित जिसे बोल सकते हैं एक्सप्लॉइटेड जो फार्मर्स थे उनको अट्रैक्ट करना शुरू कर दिया, उनको अपनी तरफ खींच लिया। ठीक है, तो यहाँ पर पॉइंट्स बन जाते हैं कि who was Martin Luther, what he did and who was Anabaptist, which was the organisation of Anabaptist cult. तो क्या था, ये फीचर्स आप बना सकते हैं। ठीक है, अब कुछ चीज़ें नीचे, अब यहाँ पर लूथर की बात फिर से की गई है। लूथर ने आमूल परिवर्तनवाद का समर्थन नहीं किया। आमूल परिवर्तन का मतलब होता है पूर्ण रूप से परिवर्तन, radicalism, it means completely change in any thought, ideology और एनी सिस्टम। बट लूथर ने कभी भी ये नहीं कहा कि पूर्ण रूप से परिवर्तन करो, भयंकर परिवर्तन करो, बल्कि martin luther ने तो ये बोला कि अगर जर्मनी में जो है किसान विद्रोह कर रहे हैं, कर न देना, कर नहीं देना चाहते हैं और विद्रोह कर रहे हैं, martin luther ने बोला तो उसको दबाओ, विद्रोह का दमन करो, suppress the rebel, suppress the revolt in Germany. और ये कहा martin luther ने कि अगर वो कर नहीं देना चाह रहे हैं किसान तो उसका दमन करो, जर्मनी के शासकों को ऐसा करना चाहिए। martin luther ने ये बोला। ऐसा क्यों बोला? क्योंकि इतना भी नहीं, अब देखो राज्य तो टैक्स लेगा ही थोड़ा, है ना, ये मोर रेडिकलिज्म था पहले एनाबैप्टिस्ट लोगों का। शासकों ने दबाया जर्मनी में उस विद्रोह को किसानों के 1525 में, लेकिन इसके बावजूद जो है आमूल परिवर्तनवाद बना रहा। आमूल परिवर्तनवाद मतलब जो व्यवस्था को पूर्ण रूप से बदलना चाहे, पूरा बदल दो, सिस्टम ही बदल दो, ठीक है।
आमूल परिवर्तनवादी फ्रांस में प्रोटेस्टेंटों के विरोध से मिल गए। अब यहाँ पर एक देश मान लीजिए ये है और यह है फ्रांस। यहाँ पर प्रोटेस्टेंट विरोध कर रहे हैं कैथोलिक चर्च के खिलाफ, कहाँ? फ्रांस में। और जो रेडिकल जो एनाबैप्टिस्ट हैं, जो बहुत ज़्यादा शोर शराबा जर्मनी में कर रहे हैं, रेडिकलिस्ट, वो भी प्रोटेस्टेंट का साथ मिल गए। देखिए, प्रोटेस्टेंट ऑलरेडी रिफॉर्म चाहते थे। प्रोटेस्टेंट कौन है? ये martin luther के विचारक, ये भी सुधारवादी हैं। और मोर रेडिकलिस्ट कौन है? ज़्यादा सुधारवादी कौन है? एनाबैप्टिस्ट लोग हो गए या आमूल परिवर्तनवादी जिनको रेडिकलिस्ट बोल रहे हैं, वो भी प्रोटेस्टेंट के साथ मिल गए और गर्म हो गया मामला। तो आमूल परिवर्तनवादी जो पूर्ण रूप से परिवर्तन चाह रहे हैं रेडिकल लोग, वो फ्रांस में गए और वो प्रोटेस्टेंट समूहों के साथ मिल गए विरोध विरोध में। अब वहाँ पर जो कैथोलिक शासक थे जर्मनी के अंदर, परंपरागत जो थे, वो अत्याचार करते थे, ठीक है। अब यह दावा करने लग गए यहाँ पर प्रोटेस्टेंटवादी फ्रांस में और वो जो आमूल परिवर्तनवादी थे कि जनता चाहे तो अत्याचारी शासक को अपदस्थ कर सकती है। अपदस्थ करने का मतलब होता है उसको हटा सकती है, डिस्प्लेस कर सकती है। अत्याचारी शासक कौन? जो कि गद्दी पर बैठा हुआ अत्याचार करे उसको हटा सकते हैं। तो ये बड़ा कॉन्सेप्ट है। ऐसा तो कॉन्सेप्ट हिस्ट्री में आया नहीं था कि कभी राजा को कोई प्रजा हटा भी सकती है, लेकिन यहाँ कॉन्सेप्ट दिया जा रहा है। तो कैथोलिक शासकों को अत्याचारों के कारण हटाया जा सकता है, यह कहना शुरू कर दिया बाद में किसने? यह कहना शुरू कर दिया इन्होंने जो है आमूल परिवर्तनवादी प्रोटेस्टेंटवादियों ने फ्रांस के अंदर मिल करके, और अपनी पसंद का व्यक्ति को भी वो राजा बना सकते हैं, शासक बना सकते हैं। अतः क्या हुआ फिर? यूरोप के अनेक क्षेत्रों की तरह फ्रांस में भी कैथोलिक चर्च ने प्रोटेस्टेंट लोगों को अपनी पसंद के अनुसार उपासना करने की आज़ादी दे दी। तो जैसे जर्मनी जो था उसने, और जैसे आपका ये स्विट्जरलैंड था उसने प्रोटेस्टेंटवाद को, संप्रदाय को सहारा दिया और कैथोलिक चर्च से नाता तोड़ दिया और एक नया चर्च बन गया प्रोटेस्टेंट चर्च या संप्रदाय। उसी प्रकार से अब डर करके जो जर्मनी के शासक थे उन्होंने बोला, भाइयों जितने भी प्रोटेस्टेंटवाद को मानते हो तुम लोग जो है अपने अपने चर्च बना लो, अपने हिसाब से पूजा कर लो, जो तुम्हारी नई परंपरा है, मत मानो कैथोलिक चर्च को, पर तुमको हम आज़ादी इस प्रकार से देते हैं मानने की। ठीक है। तो कैथोलिक चर्च ने प्रोटेस्टेंट लोगों को उनकी पसंद के अनुसार उपासना करने की आज़ादी दे दी और इस प्रकार से बाद में इंग्लैंड के जो राजा थे उन लोगों ने भी, इंग्लैंड के जो शासक थे उन लोगों ने भी जो वेटिकन सिटी का पोप था, कैथोलिक चर्च था, उससे अपने संबंधों को तोड़ दिया। और इस तरह से इंग्लैंड के इंग्लैंड के राजा और रानी दोनों इंग्लैंड के चर्च के प्रमुख बन गए। देख सकते हो एक धार्मिक संस्था है चर्च, और चर्च के प्रमुख बन गए इंग्लैंड में राजा और रानी। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर एक समझ सकते हो कि रॉयल जो यानी राजकीय प्रभाव जो है बन गया चर्च के ऊपर। तो आप स्वतंत्र रूप से शासक शासन कर सकते हैं, इसका फायदा बाद में यूरोप को मिलेगा। अब यहाँ पर देखते हैं कैथोलिक चर्च का तो बहुत नुकसान हो चुका है। क्यों नुकसान हो चुका है? क्योंकि कैथोलिक चर्च के अंदर से तो प्रोटेस्टेंटवाद निकल चुका है, सुधारवादी आंदोलन भी चल रहा है, इनका विरोध भी हो रहा है। अब क्या करें, सुधार तो करना पड़ेगा। तो रिफॉर्मेशन इन कैथोलिक चर्च, कैथोलिक चर्च के अंदर भी अब सुधार करने की बातें होने लगी कि सुधार करो भाई, हम क्या करें, जो लोग कैथोलिक विचारधारा को मान रहे थे, आइडियोलॉजी को मान रहे थे। तो कैथोलिक चर्च जो परंपरागत चर्च है, उसने क्या किया, इंटरनल रिफॉर्म करने अपने धर्म के अंदर शुरू कर दिए। जैसे भारत में कहते हैं ना कि बौद्ध धर्म निकला, जैन धर्म निकला, तो हिंदू धर्म वालों ने खुद सुधार करने शुरू कर दिए कि क्यों भाई बौद्ध धर्म की तरफ, जैन धर्म की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। तो फिर क्या हुआ, स्पेन और इटली के अंदर जो पादरी थे कैथोलिक चर्च के, पादरी मतलब जो क्लर्जी क्लास था, बिशप्स जो थे, इन्होंने सादा जीवन, सिंपल लाइफ और निर्धनों की सेवा, सर्विस ऑफ पुअर, इस पर जोर देना शुरू कर दिया। पादरियों की तरह सादा जीवन जीने लग गए इटली के जो कैथोलिक चर्च के या स्पेन के जो कैथोलिक चर्च के पादरी थे, और गरीबों की सेवा करो। और स्पेन के अंदर तो प्रोटेस्टेंट लोगों से संघर्ष करने के लिए इग्नेशियस लोयोला नाम के कैथोलिक आदमी ने 1540 में सोसाइटी ऑफ जीसस नाम का एक संस्था बना डाला। सोसाइटी ऑफ जीसस के जो मेंबर्स होते हैं उनको जेसुएट कहा जाता है। अगर आप क्लास ट्वेल्थ में जाएंगे और वहां पढ़ेंगे एक चैप्टर मुगल से रिलेटेड है, लास्ट चैप्टर है, तो वहां पे एक जेसुएट्स आता है एक वर्ड। तो Jesuits are the members of the Society of Jesus organization, they are the Christians and they work for the spreading the message of Christianity in the world. They also focused on focusing focused on the like service of the poor. ठीक है, तो सोसाइटी ऑफ जीसस फाउंड की 1540 में किसने, इग्नेशियस लोयोला नाम के आदमी ने, जो कि खुद कैथोलिक थे, सुधार है, इनको अनुयायियों को जेसुइट कहते थे, और इनका ध्यान था कि भाई निर्धनों की सेवा करनी है और दूसरी संस्कृति का के बारे में हमें अपने ज्ञान को ज़्यादा सिखाना है, दूसरी संस्कृतियों पर अपने धर्म का ज्ञान देना है, उनको सिखाना है। और बाद में जब दुनिया ग्लोबलाइज हुई, जहाँ जहाँ दुनिया में यूरोप के ईसाई गए, वहाँ वही अपना जेसुइट पहुँचे और अपना मैसेज लेके गए, मुगल दरबार में भी आए और अपना यूरोप का कल्चर जो है, ईसाई धर्म की बातें वहाँ भी इन्होंने बतानी शुरू कर दी। अब यहाँ पर एक प्रश्न है, खुद करेंगे, वो कौन से मुद्दे थे जिनको लेकर प्रोटेस्टेंट धर्म के अनुयायी कैथोलिक चर्च की आलोचना करते थे। मैं तो बताऊंगा कि प्रोटेस्टेंट ये इसलिए विरोध करते थे कि भाई कैथोलिक चर्च भ्रष्टाचार में लिप्त था, पादरी लोग धन का भी प्रयोग करते थे, धन भी लेते थे, विवाह करना अलाउड नहीं था तो विवाह भी कर लेते थे, जबकि तो कई बुराइयां चर्च के अंदर आ चुकी थी, इसलिए उसमें सुधार हुआ। बहुत जल्दी से मैंने ये वीडियो बनाने की कोशिश की है। अगर आपको अच्छा लगता है तो इस वीडियो को शेयर भी करें, लाइक भी करें, कमेंट भी करें, और कोई कमी है तो मुझे ज़रूर बताएं। मैं बहुत सीमित समय में लिमिटेड वर्ड्स के अंदर इसको बताने की मैंने यहाँ पर कोशिश की है। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिले, प्रेरणा मिले। धन्यवाद।